जय जय शिरादे मित्रो मैं पंडित आशी शर्मा मेरे इस यूटूब चनल में आप सभी का हार्दी का विनंदन है स्वागत है और आशा करता हूँ कि आप सभी स्वस्त होंगे आनंदपूर्वक होंगे सुख में होंगे मंगल में होंगे मित्रो आज आपको एक अदबुत जानकरी देने जा रहा हूँ एक अदबुत मंत्र एक ऐसा मंत्र जो मंत्रों में मंत्रों का राजा है लेकिन इसका रहस्य केवल वही जान पाया है जिसने इसको उपयोग किया है इसका प्रयोग किया है जिसने इसको जपा है जिसने इस मंत् उसको इस मंतर का लाब पता है कि यह मंतर कितना शक्तिशाली कितना तिब्र गति से काम करने वाला यह मंतर है तो आईए आपको मंत्र के बारे में जानकरी देता हूँ लेकिन इससे पहले मैं चाहूँगा कि जितने भी नए दर्शक मेरे इस चैनल में आ रहे हैं और वीडियो को देख रहे हैं उनसे यही प्रार्थना है कि मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी न भूलें बेल आइकन को दबाएं और नौटिफिकेशन आउन करें इससे जब भी मैं आपको कोई भी अपलोड वीडियो करना चाहूँगा तो आपको सबसे पहले वह पता चलेगा कि यह जानकारी दी गई है तो आप उसे बड़े ही असानी से देख सकते हैं तो मित्रो चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब जूर करें तो आज की बात को फिर से शुरू करता हूँ महालक्षमी देवी का और मापारवती का यह महामंत्र जो मैं आपको देने जा रहा हूँ बहुती शुक्षम मंत्र, बहुती छोटा मंत्र जिसको सुनने मात्र से, बोलने से आपको दुनिया की हर खुशी प्राप्तों ने शुरू हो जाएगी यदि कोई ब्यक्ती किसी कर्ज में डूबा है, तो इस मंत्र को अवश्य जपे यह सुने यदि कोई ब्यक्ती कर्ज के लावा तंगी है, धन की तंगी है, पैसों की तंगी है, परिशान है किसी बज़े से तो इस मंत्र को जरूर जपे यह सुने जो व्यक्ति जिनकी जौब नहीं लगी है जिनको कोई कारे छेतर नहीं मिला है जिनको पैसों का भाब है धन का भाब है लक्षमी की किरपा जिन पर नहीं हुई तो ऐसे व्यक्ति भी इस मंत्र को जरूर सुने मंत्र मैं बोलने जा रहा हूं इस मंत्र को आप रेगुलर यदि रात को सोते समय और सुबह उठकर के या चलते फिरते इसको यदि बोलते हैं सुनते हैं तो आपको इसका लाभ उसी दिन से दिखना शुरू हो जाएगा और आपकी रूची इतनी बढ़ जाएगी कि आप इस मंत्र को जपना शुरू कर देंगे क्योंकि जब तक हमें कोई लाभ नहीं होता तब तक हमें उस चीह का आनंद नहीं हाता तो आपको लाभ भी मिलेगा और आनंद भी आएगा यह मैं आपको 101 प्रतिशत गरांटी देता हूँ इस बात की तो मैं मंत्र को शुरू कर रहा हूँ इसको समझें और मैं लिखकर भी बता दूँगा यहाँ पर सामने ताकि आपको इसको बोलने में कोई दिक्कत ना हो कोई समस्या उत्पन ना हो तो मंत्र है लक्षमी और पार्वती दोनों की शक्तियों का जिसको बोलने मात्र सुनने मात्र से जब हम इसको बोलते हैं इसको जबते हैं तो परमात्मा इसको कैच करते हैं जब परमात्मा ईश्वर गौड इसको कैच करते हैं तो उसकी वाइवरेशन हमको प्राप्त होती है और वो भी positive तो वह मंत्र है श्रीम ब्रजी श्रीम ब्रजी इस मंत्र को इसी प्रकार से बोलना है श्रीम ब्रजी श्रीम ब्रजी यह अदभुत मंत्र आज आपको दिया है इस मंत्र को सुने बोलें चलते फिरते बोलें बैठकर इसको माला जपें जैसा भी आपने करना है जिस प्रकार से जपना है इसने अपना कारे शुरू कर देना है आप किसी प्रकार से इसको जपोगे इसका कारे है कि आपके कारे को सफल करना तो यह मंत्रिती तिब्रगती से काम करेगा कि आप भी हैरान हो जाएंगे कि यह कैसे हो गया तो मित्रो उमीद करता हूँ कि आज की यह जानकारी आपको अच्छी लगी होगी तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें लाइक जरूर करें और शेयर कर जरूर करें इसी के साथ आज की इस जानकारी को मैं यहीं बिराम देता हूँ नमो नाराइन जै जै श्री रादे जै श्री राम